हाय गाइस आज हम बनाएँगे pizza sauce जो कि आप पिज़्ज़ा, पास्ता या डिप के तौर पर भी यूज़ कर सकते हो। तो चलो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सो गाइस सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक पैन लिया हुआ है, इसको गर्म होने के लिए रख दिया था। इसके अंदर मैं डालूँगी ऑयल। आप चाहे तो ऑलिव ऑयल भी यूज़ कर सकते हो, इससे और भी अच्छा फ्लेवर आएगा। और इसके बाद मैंने इसके अंदर डाला गार्लिक और जिंजर। जिंजर थोड़ा सा ही डालना है हमें और गार्लिक थोड़ा ज़्यादा। और फिर डाल दिया अनियन। इसको मैंने रफली चॉप किया हुआ है, आपको कोई फाइन चॉप नहीं करना है इसको, बिकॉज़ हमें इसको ग्राइंड ही करना है बाद में, तो हमें इसको कुछ फाइन चॉप करने की ज़रूरत नहीं है। इसको थोड़ा सा सौटे करेंगे, फिर उसके बाद हम इसके अंदर डाल देंगे टमाटोज़। तो यहाँ पर मैंने इस तरीके से इसको भी एकदम रफली चॉप किया हुआ है टमाटो को। गाइस मेक श्योर आप जो है pizza sauce के लिए टमाटो यूज़ कर रहे हो वो अच्छे रेड और फ्रेश होने चाहिए और ज़्यादा खट्टे नहीं होने चाहिए। अब इसके बाद इसके अंदर डाल लूँगी मैं सॉल्ट, जिससे कि ये जल्दी गले टमाटर। अब इसको मिक्स कर देंगे और इसको कुक होने देंगे थोड़ा सा। अब इसके बाद इसके अंदर डाल देंगे पानी। बहुत ज़्यादा पानी भी नहीं डालना है हमें, थोड़ा सा, जिससे कि और भी अच्छे से गले और ग्राइंड होने में भी बाद में अच्छे से ग्राइंड हो जाए। अब इसके बाद इसके अंदर मैं डाल रही हूँ चिली फ्लेक्स। गाइस अगर आपके पास वो ड्राई वाली रेड चिली हो तो आप वही यूज़ करना। मेरे पास यहाँ पर अवेलेबल नहीं थी तो मैंने चिली फ्लेक्स यूज़ किया है, तो आप दोनों में से कुछ भी यूज़ कर सकते हो, कोई वो नहीं है। अब इसको मिक्स कर देंगे और अगर आपको स्पाइसी नहीं चाहिए तो आप स्किप भी कर सकते हो कोई भी चिली। अब इसको ढककर पकने देंगे पाँच से सात मिनट, जब तक कि टमाटर एकदम मशी ना हो जाए। तो अभी हो गया है, अभी हम इसको निकाल लेंगे फ्लेम पर से और ठंडा कर लेंगे। सो गाइज़ ये देखिए ये अच्छे से मशी हो गया है और ठंडा भी हो चुका है। तो अभी मैंने यहाँ पर एक ग्राइंडिंग जार लिया है, इसके अंदर मैं डाल दूँगी ये हमारा मिक्सचर और अभी हम इसको कर लेंगे ग्राइंड। ये देखिए पूरा ये हो गया, अब इसको हम कर लेंगे ग्राइंड। तो गाइस ये मैंने अच्छे से पेस्ट बना लिया है, बहुत ज़्यादा स्मूथ भी नहीं करना है एकदम ही। सो गाइस अभी मैंने वही सेम पैन लिया है जिसके अंदर हमने वो टमाटो का मिक्सचर बनाया था। इसके अंदर हम डाल देंगे ऑयल। तो अभी मैं ऑयल की क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा रख रही हूँ बिकॉज़ हमें इसको प्रिजर्व भी करना होता है, तो ऑयल की वजह से ये जल्दी ख़राब नहीं होता है, तो इसलिए ऑयल की क्वांटिटी ज़्यादा रखें। अब इसके बाद ऑयल गर्म हो चुका है, इसके अंदर डाल देंगे गार्लिक फाइन चॉप किया हुआ और उसका सौटे करेंगे। गाइस इसको हमें एकदम गोल्डन ब्राउन नहीं करना है, अदरवाइज़ इसका फ्लेवर जो है थोड़ा अलग हो जाता है और सॉस में इतना ज़्यादा अच्छा नहीं लगता। अब इसके बाद जो हमने पेस्ट बनाया था हमारा वो डाल देंगे और इसको थोड़ा सौटे करेंगे। वैसे तो ये हमारा पेस्ट कुकड है, बट फिर भी हम इसको अच्छे से कुक करना होता है जिसके हम इसको प्रिजर्व कर सके, तो इसलिए तो इसको सौटे करेंगे थोड़ा।
इसको स्टर करते हुए इसे इसको कुक करेंगे। सो गाइस अभी देखिए इसने थोड़ा कलर चेंज कर दिया है, रेड हो गया है। अब इसके बाद इसके अंदर डालेंगे ढेर सारा पेपर और डालेंगे केचप और शुगर और रेड चिली पाउडर। अगर आपको स्पाइसी चाहिए तो आप ज़रूर से डालना और नहीं चाहिए तो आप स्किप कर सकते हो। अब इन सब चीज़ों को मिक्स कर देंगे और इसको थोड़ा सा भून लेंगे इसके साथ में। ऑयल भी अच्छे से इसमें से छूट चुका है, मतलब कि ये कुक हो चुका है। अब इसको एक दो मिनट बस हमें कुक करना है और फिर ये रेडी है। मतलब अभी थोड़ी देर बाद इसके अंदर मैं डाल लूँगी सॉल्ट और डाल लूँगी ये थोड़ा सा पानी जो हमने जार में बचा हुआ था ना, उसका ही पानी है। और डालेंगे ऑरिगेनो। गाइस ये भी इम्पोर्टेंट चीज़ है इसके अंदर, इससे ही एकदम ही बढ़िया फ्लेवर आता है, you know Domino style flavour आता है। तो इन सबको मिक्स कर देंगे और अभी हम एक मिनट कुक करेंगे। गाइस पानी भी हमें इसमें बहुत ज़्यादा नहीं डाल देना है। अभी गाइस ये देखिए कुक हो चुका है, ऑयल रिलीज़ हो चुका है। अभी हम इसको गैस को फ्लेम को बंद कर देंगे और इसको उतार लेंगे। सो गाइस अभी हमारा सॉस ठंडा भी हो चुका है और देखिए कितना बढ़िया दिख रहा है। अभी हम इसको एक बोल में ट्रांसफ़र कर देंगे। अगर आपको इसको प्रिजर्व करना है सिर्फ, तो आप जो है एक ग्लास का एयर टाइट कंटेनर ले लो और उसके अंदर इसको रख सकते हो। ये दो वीक्स तक के ख़राब नहीं होगा, बट मेक श्योर आप इसको अच्छे से रखें। सो गाइस ये देखिए हमारा सॉस एकदम बढ़िया से रेडी है, पिज़्ज़ा सॉस। अब आप इसको पिज़्ज़ा पर लगाओ, पास्ता में डालो या डिप के जैसे यूज़ करो, या तो वो पिज़्ज़ा पॉकेट बनाओ, आपकी मर्ज़ी है। सो गाइज़ अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया हो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब चैनल को। मिलते हैं अगली वीडियो में, बाय बाय।